नमस्कार, मैं प्रकाश। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ब्रेक का जो किट बुट है वो बार-बार लीक क्यों हो जाता है और कौन सा साइड के कौन सा पहिए का किट बुट लीक हुआ है, ऑयल किस तरफ के पहिए से लीकेज है। इसके बारे में पता करने के लिए दोस्तों, आप ड्राइविंग करते हो उस टाइम में जब आप ब्रेक मारते हो तो गाड़ी एक साइड जाती है, एक साइड खींचती है। अगर राइट का किट बूट लीक है तो लेफ्ट साइड में खींचेगी, क्योंकि जिस तरफ का किट बूट लीक हुआ है उस तरफ ब्रेक कम लगता है, दूसरे साइड ब्रेक नॉर्मल लगेगा। वो नॉर्मल लगेगा, वो ब्रेक लगेगा एक साइड का, एक साइड का नहीं लगेगा। तो जिस साइड का किट बूट फटा रहेगा उस साइड का नहीं लगेगा, वहाँ पे brake oil आया हुआ रहता है, लाइनर भीग गया रहेगा, इसलिए ब्रेक नहीं लगता है। इससे आप पता कर सकते हो कि कौन साइड का हमारा लाइनर का किट बूट फटा हुआ है। लेफ्ट और राइट आगे के पहिए का अगर किट बूट लीक हुआ रहेगा तो नॉर्मल किसी तरफ भी नहीं भागेगी गाड़ी, पर ब्रेक बराबर नहीं लगेगी, डिसबैलेंस ब्रेक रहेगी। ये तो हो गया किट बूट की बात। अब हम आपको बताएंगे किट बूट ज़्यादा से ज़्यादा लीक क्यों होता है, जल्दी जल्दी क्यों ज़्यादा से ज़्यादा एक महीना दो महीने में क्यों वो ख़राब हो जाता है। अगर ऐसा हो रहा है दोस्तों तो garage में जाके मैकेनिक को चार्ज देने से ज़्यादा बेहतर होगा। घड़ी घड़ी एक बार किट बूट लीक हुआ तो कम से कम डेढ़ सौ रुपये तक खर्चा आ जाता है। आपको क्या करना है, उसका सिलेंडर चेंज करवा देना है। जब तक आप सिलेंडर चेंज नहीं करवाओगे तब तक किट बूट लीक होते रहेगा। सिलेंडर चेंज करवा देना चाहिए, उससे जल्दी किट बूट लीक नहीं होता है। ब्रेक भी गाड़ी की अच्छी लगेगी। किट बूट घड़ी घड़ी चेंज करवाना, garage में जाना, garage में जाने से दोस्तों समय भी नुकसान होता है, पैसा भी जाता है। ज़्यादा समझदारी है सिलेंडर चेंज करवा देना है। कभी-कभी दोस्तों ब्रेक गाड़ी की नहीं लगती है और किटबुट नहीं फटा हुआ रहता है। किटबुट फटता है तो हम ड्राइवर भाई क्या करते हैं, टायर देखते हैं अंदर साइड से brake oil गिरा हुआ है, भीगा हुआ है। अगर नहीं भीगा है तो ऐसा लगता है कि ब्रेक क्यों नहीं लग रहा है। लेकिन आपका जो ऑयल का बॉटल है ऑयल बोतल में ऑयल कम होते जाएगा, ऑयल कम होते जाएगा तो समझ जाओ कहीं न कहीं से ऑयल आप ब्रेक का लीक हो रहा है। उसमें दोस्तों हंड्रेड परसेंट चांसेस रहता है brake pipe फटने की। कहीं ना कहीं से शुरुआत में brake pipe हल्का लीक है। पहले थोड़ा ब्रेक मारते हो तो थोड़ा थोड़ा ऑयल वहाँ से गिर रहा है, वो टायर से वहाँ पे टायर नहीं भीगेगा ना तो टायर के पास से आपको पता चलेगा। अगर ऑयल कम हो रहा है, brake oil जिस डिब्बे में रहता है अगर उसमें से ऑयल कम होता है तो आप समझ जाओ कोई टायर भीगा नहीं है तो brake pipe से कहीं न कहीं लीकेज है। उसको आप ध्यान से देखो। मेन आगे की, आगे का जब पाइप, brake pipe फटता है तो ब्रेक मारने के बाद में सीधा वो बाहर उड़ जाता है ऑयल, जहाँ फूटा रहता है। बाहर साइड रहेगा तो आपको दिखेगा भी नहीं कहाँ फटा है। ऐसा कभी रहे हुआ, ऐसा सिचुएशन कभी आया तो अपने किसी दोस्त को कहिए ब्रेक पाउडर दबाएं वो, और आप ध्यान से brake pipe चेक कीजिए ऑयल कहाँ से लीकेज है, तब आपको मालूम पड़ जाएगा ऑयल कहाँ से लीकेज है। इससे पहले मालूम नहीं पड़ेगा। दूसरी बात है दोस्तों, ब्रेक ज़्यादा से ज़्यादा समय तक चले, इसके बारे में मैं कुछ tips आपको बताऊंगा। जहाँ तक हो सके दोस्तों अर्जेंट ब्रेक से बचें। बहुत जब इमरजेंसी आ जाए तभी मारे, नहीं तो ऐसे कोई ज़रूरी नहीं चलते चलते ब्रेक मार दिए। दूसरी बात क्या है, लाइनर समय समय पे चेंज करवाते जाइए। लाइनर अगर ख़राब हो गया है, ख़त्म हो गया है, लाइनर की एक उसकी आयु होती है, वो घसते घसने वाला पार्ट्स है ना दोस्तों, वो घसते रहता है, वो घसते रहता है और घस घस के वो ख़त्म हो जाता है। जब ऐसा लगे कि ब्रेक कम लग रही है, ब्रेक मार रहे हो, गाड़ी बराबर कंट्रोल नहीं हो रही है, लाइनर चेंज करवा दीजिए। लाइनर कभी-कभी क्या होता है, लाइनर कड़क हो जाता है। कड़क होएगा तो आप जब ब्रेक मारोगे तो आवाज़ आएगी, तो लाइनर आपको चेंज करवा देना चाहिए। अगर लाइनर नहीं चेंज करवा रहे हैं तो ड्रम खराब होगा।
ड्रम घस देगा, ड्रम खराब होएगा तो ज़्यादा खर्चा बढ़ जाएगा। फिर लाइनर, मैकेनिक खर्चा, brake oil, drum, liner तो टाइम में भी आपको चेंज करना ही होगा। ये सब खर्चा सब कम से कम चार हज़ार तक हो जाएगा। इसलिए समय पे लाइनर चेंज कीजिए, ब्रेक के बारे में बराबर जानकारी रखिए, समय समय पर गाड़ी का ब्रेक खुद से चेक करते रहिए, खास करके जब ऑयल कम हो, brake oil कम हो तो। जानकारी कैसी लगी दोस्तों? जानकारी अगर अच्छी लगी हो दोस्तों में शेयर कीजिए, बाकी दोस्तों का फ़ायदा हो। खुश रहिए, कमाते रहिए, मुस्कुराते रहिए। नमस्कार।